नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Magical Wheels की एक और नई वीडियो में। गाइस आज हम आए हैं यहाँ पे अरीना में और यहाँ स्टॉक यार्ड में खड़े हैं। तो इस वीडियो में बात करेंगे, वो करेंगे सबसे ज़्यादा जो माइलेज देती है सीएनजी में गाड़ी, आज हम उसी की बात करने वाले हैं। तो सामने हमारे ये जो खड़ी है, ये खड़ी है सेलेरियो, जो वन ऑफ the best जिसकी माइलेज है, सबसे ज़्यादा माइलेज देने वाली एक गाड़ी बन जाती है सुजुकी, maruti suzuki की तरफ से। तो आज इसी का हम वॉक अराउंड करने वाले हैं और इंटीरियर वगैरह सब कुछ चेकआउट करेंगे और देखेंगे कि सीएनजी लगने के बाद इसमें स्पेस वगैरह बचता है नहीं बचता, कितना स्पेस आपको मिलता है, कितना कंफर्ट मिलता है। तो आज इसी गाड़ी को रिव्यू करने वाले हैं। थोड़ी धूल मिट्टी लगी हुई है दोस्तों, माइंड मत करना क्योंकि इस टाइम हम स्टॉक यार्ड में धूल मिट्टी आप देख रहे हो। तो आज इसी को कवर करते हैं। ये है इसका V X V X I variant जो इसमें आता है, सिर्फ एक ही वेरिएंट आता है गाइस सी एन जी में, तो वो है वी एक्स आई वेरिएंट। तो आज इसी को चेकआउट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले फ्रंट की बात कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पे जो इसका फ्रंट देखने में लग रहा है, थोड़ा सा स्माइलिंग टाइप का आपको फेस दिख रहा है। पुरानी सिलेरियो से अब वाली सिलेरियो में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हो चुके हैं। पूरा का पूरा जो है बॉडी अंदर से बाहर से पूरी की पूरी चेंज कर दी गई है। तो फ्रंट जो अपीलिंग लग रहा है पुरानी सिलेरियो से अब का। फ्रंट की बात की जाए तो यहाँ पे आपको नॉर्मल कन्वेंशनल हेडलैम्प देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको एक लाइन सी दिख रही है जिसको स्माइलिंग रेल भी आप कह सकते हो। और यहाँ बीच में आपको मारुति का लोगो मिल रहा है और नीचे आपको फॉग लैम्प ऑफर नहीं होते गाइस। एंड जो लुक है इसका, इसको कह सकते हैं कि ये आपको थोड़ा सा मिनी कूपर वाला लुक दे रहा है। गाइस बात की जाए अगर इसके प्राइस की, तो एक शोरूम जो इसका प्राइस है V X I C N G Celerio का, वो है six lakh fifty eight thousand, जो कि आपका तकरीबन नाइन्टी फाइव थाउजेंड ज़्यादा है नॉर्मल पेट्रोल वाली वी एक्स आई सेलेरियो से। गाइस फ्रंट की बात की जाए तो यहाँ पे आपको सी एन जी की बैजिंग देखने को मिल जाती है, जिससे पता चलता है कि जो गाड़ी है वो सी एन जी है। गाइस जो पुरानी वाली सिलेरियो थी वो थी एकदम बॉक्सी टाइप का डिज़ाइन था उसका, थोड़ा डिफरेंट था, वो अपील नहीं करता था एक्चुअली इतना ज़्यादा यूथ को। बट इस टाइम जो इन्होंने सिलेरियो उतारी है तो काफ़ी आर एन डी करने के बाद इन्होंने जो सिलेरियो उतारी है तो ये बहुत अच्छा इन्होंने जो डिज़ाइन मार्केट में लॉन्च किया, तो ये जो यूथ है उसको भी बहुत ज़्यादा अपील करेगा। तो गाइज़ बात की जाए इसके ग्राउंड क्लियरेंस की, तो यहाँ पे आपको 170 mm का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। लेंथ इसकी जो है वो है 3695 mm की, विड्थ जो है इसकी 1655 mm की इसके विड्थ है, और हाइट जो है इसकी 1555 mm की इसकी हाइट है। और गाइज़ जो इसका वेट है, इस गाड़ी का कर्व वेट है वो है 810 किलो का, और जो व्हील बेस दिया गया है वो दिया गया है 2435 mm का। तो गाइज़ अगर इसके साइड प्रोफाइल की बात की जाए तो कोई भी आपको ओ आर वी एम पे टर्न इंडिकेटर देखने को नहीं मिलते, टर्न इंडिकेटर आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो गाइस अगर इसके टायर साइज़ की बात की जाए तो यहाँ पे आपको जो टायर मिलता है 165 बाय सेवेंटी आर फोर्टीन का टायर साइज़ देखने को मिल जाता है। व्हील कैप अभी लगे नहीं है। गाइस अगर साइड की बात करें तो जो इसके डोर हैंडल मिल जाते हैं वही आपको कन्वेंशनल टाइप के डोर हैंडल देखने को मिलते हैं, जो नॉर्मली आपको ऑल्टो वगैरह में भी देखने को मिलते हैं, बट यहाँ पे जो है वो आपको मिलते हैं बॉडी कलर्ड। गाइस जो इसका ए पिलर है वो आपका बॉडी कलर्ड है, बी पिलर भी आपको बॉडी कलर्ड मिल जाता है, एंड सी पिलर जो है वो भी आपका बॉडी कलर्ड है। तो ओवरऑल गाड़ी का जो साइड प्रोफाइल है बहुत ज़्यादा अपीलिंग है। गाइज यहाँ पे आपको कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर का बटन देखने को नहीं मिलता, नॉर्मल सा आपको जो है अपनी चाबी को इंसर्ट कीजिए और उसके बाद आप इसको अंदर बैठ सकते हैं। तो गाइज अब देख लेते हैं इसकी बैक साइड में हमें क्या चीज़ें मिल रही हैं।
तो अगर इसके बैक साइड को देखें तो यहाँ पे मिल जाती है सेलेरियो की बैजिंग। यहाँ पे कोई भी आपको वॉशर या डिफॉगर वगैरह कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। बीच में maruti suzuki का जो है ये सुजुकी का एस हमें बैजिंग देखने को मिल रही है। नीचे आपकी नंबर प्लेट का ऑप्शन है, साइड में आपको रिफ्लेक्टर्स दिए गए हैं और जो इसके टेल लैम्प्स हैं वो कोई भी आपको एलईडी ट्रीटमेंट देखने को नहीं मिला, नॉर्मल से हैं। बट जो पीछे का लुक है ना वो बहुत ज़्यादा सेक्सी लग रहा है इसका लुक, तो बहुत अपीलिंग लग रही है ये पीछे से भी। कॉम्पैक्ट सी गाड़ी बना दी गई है तो अच्छा है। गाइस इसके अगर फ्यूल टैंक की बात की जाए तो आपको यहाँ पे मिल जाता है 32 लीटर का फ्यूल टैंक और यहीं पे आपको जो सीएनजी का नॉब है यहाँ से सीएनजी फिलिंग का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख रहा है। ये अच्छा एलिमेंट दिया है जो डिज़ायर में इन्होंने इस बार मिस किया था, तो इन्होंने ये सिलेरियो के अंदर ये पहले चीज़ दे दी है और डिज़ायर में भी अगर ये दे देते ये चीज़ तो बहुत बेहतर होता। देखिए आप कितना नीट एंड क्लीन है यहाँ का लुक। गाइस इसकी जो फ्यूल एफिशिएंसी जो कंपनी क्लेम कर रही है वो है 35.6 किलोमीटर पर केजी की जो है। और यहाँ इस टाइम हम है रुद्रपुर में और यहाँ पे जो रेट चल रहा है तकरीबन सीएनजी का वो चल रहा है 78 रुपीज़। तो आप तकरीबन आइडिया लगा सकते हैं कि दो से ढाई रुपये के आसपास इसकी कॉस्टिंग पड़ेगी पर किलोमीटर की, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉकेट फ्रेंडली है। आप आप ये चीज़ को कंसीडर कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी जो माइलेज मशीन कह सकते हैं इसको, आपको माइलेज देगी, ज़बरदस्त माइलेज है। गाइज यहाँ पे जो बैक साइड का टेल गेट है ये पुरानी सिलेरियो का ही जिस तरीके में आता था, जिस तरीके से उसी तरीके में यहाँ पे इस टाइम भी ये दिया गया है। तो कन्वेंशनल टाइप का यहाँ पे आपको ऑफर हो रहा है। यहाँ पे आप इसको की लगा के भी खोल सकते हैं और यहाँ पे अगर इसको हम खोलते हैं तो सामने आप देखिए यहाँ पे इसका ये बड़ा सा जो सिलेंडर है 12 केजी का वो रखा गया है। यहाँ पे इसका स्पेयर व्हील है और स्पेस आप देख सकते हो, बिल्कुल भी स्पेस यहाँ पे आपको बचा नहीं है। तो इस चीज़ से आपको निराश होना पड़ेगा कि आपको जो लगेज स्पेस है बिल्कुल बहुत ही कम मिलता है। तो आप इसको सोच सकते हैं कि आप इसको नॉर्मल डेली यूसेज के लिए तो आप यूज़ कर सकते हैं, बट अगर आप कहीं ट्रिप पे जाना चाहें तो आपको वो चीज़ देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ पे आपको ये पार्सल ट्रे देखने को मिल जाती है। तो गाइज़ यहाँ पे जो आपको सिलेंडर ऑफर हो रहा है वो जेफी ब्रांड का ऑफर हो रहा है और यहाँ पे इसकी इंसुलेशन वगैरह चेकआउट कर सकते हो, ये दिया गया है, एकदम सिंपल सोबर सा है। तो गाइज़ फ्रंट डोर की बात कर लेते हैं। तो यहाँ फ्रंट में आप डोर को देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको ऑल ब्लैक टाइप का जो इंटीरियर है देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आपको ब्लैक टाइप का प्लास्टिक है, कोई भी सॉफ्ट टच मटेरियल का यहाँ पे यूज़ नहीं हुआ। तो गाइज़ यहाँ पे आपको कोई भी जो ड्राइवर साइड का स्विचेस यहाँ पे नहीं दिए गए हैं, वो जो स्विचेस हैं एक्चुअली वो दिए गए हैं अंदर। और ये जो मिरर्स आपको ऑफर होते हैं ओ आर वी एम्स, इसको आप सिर्फ एडजस्ट कर सकते हैं, इसको ऑटो फोल्ड नहीं कर सकते। ये इसका एडजस्ट का स्विच आ गया। यहाँ से राइट एंड लेफ्ट का ऑप्शन है, आप इधर इधर से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे जो ये ऑप्शन देख रहे हैं, यहाँ पे फ्यूल और यहाँ पे सीएनजी का ऑप्शन है, यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग उसको कन्वर्ट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं आपको। तो गाइज़ अंदर का आप इंटीरियर चेकआउट कर सकते हैं। ऑल ब्लैक टाइप का इंटीरियर दिया गया है एंड प्लास्टिक क्वालिटी की बात की जाए तो एकदम डिसेंट टाइप की है, अप टू द मार्क कह सकते हो इसको आप। एंड यहाँ पे बीच में आपको जो ऑप्शन दिया गया है कि आप म्यूजिक सिस्टम फिट करा सकते हो, आफ्टर मार्केट या कंपनी के थ्रू आप करा सकते हो। स्टेयरिंग व्हील जो है आपको नॉर्मल राउंड सा दिया गया है जिसमें आपको कोई भी मीडिया कंट्रोल्स ऑफर नहीं होते हैं।
और जो आपकी स्विचेस हैं आपके विंडो अप एंड डाउन के वो यहाँ दिए गए हैं। ड्राइवर साइड, ये है आपका को ड्राइवर साइड एंड यहाँ पे लॉक अनलॉक का स्विच आ रहा है। यहाँ पे जो आपको एसी देखने को मिल जाता है वो मैनुअल एसी है, मैनुअल कंट्रोल्स दिए गए हैं। नीचे आपको 12 वोल्ट का सॉकेट देखने को मिल रहा है, कोई भी आपको यूएसबी वगैरह का सॉकेट देखने को नहीं मिल रहा। गियर नॉब एकदम ही सिंपल सा है, जिसमें आपको दो एयर बैग्स मिल जाते हैं as a safety feature. And यहाँ पे आप चेकआउट करो, ये इसका है ग्लव बॉक्स जिसका साइज़ है एकदम डिसेंट। यहाँ पे आपको क्रोम टाइप का जो एलिमेंट है देने की कोशिश की गई है इसके एसीज एसी वेंट्स के अंदर, जो कि एक अच्छी बात है। अंदर से ओवरऑल ये जो डिज़ाइन है पहले से बहुत बेहतर हो चुका है, तो अच्छी चीज़ है। बाकी जो प्लास्टिक क्वालिटी थी वो थोड़ा सा और इम्प्रूव कर सकते थे। और बात की जाए इसके सन शेड की, सन वाइज़र की, तो यहाँ पे आपको टिकट होल्डर देखने को मिल जाता है ड्राइवर साइड, और यहाँ बीच में आपको मिल जाता है जो आईआरवीएम है, यहाँ पे आपको मैनुअली एडजस्टेबल मिल जाते हैं। और यहाँ पे आपको मिल रहा है रीडिंग लैम्प। और बात की जाए अगर को ड्राइवर साइड की, यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर भी देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको मिल रहे हैं ग्रैब हैंडल्स। और ये देख सकते हो आप कि मैं अभी इस टाइम बैठा हूँ, मेरी हाइट आपको जैसा पता है 5'8 मेरी हाइट है, बट मेरे अकॉर्डिंग ये यहाँ की जो कुशनिंग वगैरह है, इसकी सीट की कुशनिंग बहुत ही ज़बरदस्त है, अच्छी कुशनिंग दिख रही है। बोनट आपको नज़र नहीं आ रहा है। तो बात की जाए इसके यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो ये एनालॉग प्लस डिजिटल टाइप का आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिल जाता है। तो बेसिक सा है ये। यहाँ पे आपको दो टाइप की ट्रिप्स भी देखने को मिल जाती है, जिसको आप यहाँ से इस तरफ से एडजस्ट कर सकते हैं। गाइज इसमें एक बहुत अच्छा सेफ्टी फीचर दिया गया है, उसमें यह है कि जब आप गाड़ी चलाते हैं 80 किलोमीटर की स्पीड पे तो आपको एक बीप सुनाई देगी। इसका मतलब ये है कि वो आपको वार्न कर रहे हैं कि आप 80 की स्पीड जो है आपने क्रॉस कर दी है। और जब आप 120 की स्पीड पे अगर आप आ जाते हैं तो आपकी ये जो बीप है वो कॉन्टीन्यूस होती रहेगी। तो आपका इसका मतलब ये है कि आपको जो अपनी गाड़ी है वो उसको कर देना है स्लो डाउन। तो ये बहुत अच्छा सेफ्टी फीचर है जो इन्होंने दिया है। सीट्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको कोई भी लेदर टाइप की सीट्स ऑफर नहीं हो रही है, नॉर्मल आपको फैब्रिक सीट्स ऑफर हो रही हैं। और यहाँ पे आपको मिल जाता है आपकी सीट बेल्ट जो कि एडजस्टेबल नहीं है। हेडरेस्ट की बात की जाए तो फिक्स है एकदम इसके हेडरेस्ट, आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है, जो थोड़ा बहुत कह सकते हैं इसका डाउन साइड है। आपको अगर दे देते तो बहुत अच्छी चीज़ हो जाती है। अब चलते हैं दोस्तों बैक साइड एंड वहाँ पे देखते हैं कितना हमें स्पेस देखने को मिल जाता है। तो पीछे वाली सीट का कंफर्ट लेवल भी चेक करेंगे। तो चलिए देखते हैं बैक साइड में क्या क्या ऑफर हो रहा है। पीछे का डोर खोल के देखते हैं यहाँ पे हमें क्या क्या चीज़ें ऑफर हो रही हैं। डोर की ओपनिंग आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा वाइड है, तो अंदर बाहर निकलना ईजी है, आराम से आप जा सकते हो। यहाँ पे भी आपको कोई भी आ, आपको यहाँ पे स्विचेस देखने को नहीं मिलते हैं। नॉर्मल से आपको यहाँ पे जो पॉकेट है उसमें आपको 1 लीटर का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आपको स्पीकर की ग्रिल मिल रही है और ये नॉर्मल से आपको डोर लॉक अनलॉक का यहाँ पे जो ये हैंडल दिया गया है। बाकी आप अंदर बैठ के देख लेते हैं ये। तो गाइज़ अंदर की अगर बात की जाए तो यहाँ पे आपको जो लेग स्पेस मिल जाता है बहुत डिसेंट सा मिल रहा है, बहुत ज़्यादा नहीं है। और अंडर थाई जो जो कंफर्ट है वो ओके ओके है, क्योंकि मेरे यहाँ पे आप देख सकते हो जो यहाँ पे अंडर थाई स्पेस मिल रहा है वो एकदम ओके ओके है, बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि बेंच टाइप की सीधी सीट है ये। यहाँ पे इसके जो हमने व्हील कैप्स पड़े हुए हैं जैसा हमने आपको बताया था, और यहाँ पे भी जो हेडरेस्ट हैं वो आपको फिक्स मिलते हैं, कुछ भी नहीं है। और यहाँ पे आपको जो डोर के लॉक अनलॉक का जो यहाँ पे पावर विंडोज़ के स्विचेस हैं वो आपको देखने को मिल जाते हैं। और गाइज़ अगर हेडरूम की बात की जाए तो आप देख सकते हो कि बहुत ही थोड़ा सा बोल सकते हैं कि बहुत थोड़ा सा स्पेस यहाँ पे मिल रहा है, तो जिसकी हाइट अगर सिक्स फीट होती है तो उनको ज़रूर प्रॉब्लम आने वाली है इसमें। बाकी ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पे आ, आपको ज़्यादा से ज़्यादा हम दो बंदे और बैठ सकते हैं, एक बच्चा बैठ सकता है बीच में। तो ये जो गाड़ी है वो है चार बंदों के लिए, एक बच्चा आप बैठा सकते हो, उतना ही स्पेस है। फाइव परसेंट के लिए थोड़ा सा कंजस्टेड हो जाएगा। गाइस celerio CNG के अंदर आपको ऑफर होता है एक लीटर का के टेन सी इंजन, जो आपको नॉर्मल जो सेलेरियो आती है पेट्रोल में वहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाता है, जो प्रोड्यूस करता है आपकी 57 bhp की पावर और 82 Nm का टॉर्क। तो गाइस चेकआउट कर लेते हैं कैसी साउंड आती है इसमें से, एक बार इसको स्टार्ट करते हैं और आपको सुनाते हैं इसका नॉइज़ लेवल कितना है। मारुति जानी जाती है अपनी बहुत नॉर्मल सी साउंड के लिए। गाइस चेकआउट करो इसकी साउंड, थोड़ी सी साउंड आ रही होगी आपको। यहाँ देखिए, यहाँ इंजन स्टार्ट हो चुका है, यहाँ पे इसको थोड़ा एसिलेट किया जा रहा है, इसकी वजह से ये साउंड आ रही है। तो साउंड के मामले में एकदम सही है, साउंड ज़्यादा नहीं है। और अगर ये इसका जो हम हुड है फ्रंट वाला ये बंद करते हैं तो इसके बाद जो नॉइस लेवल है बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। बाकी आप चेकआउट करो, यहाँ पे आपको कोई भी किसी भी तरीके की जो पैडिंग वगैरह दी नहीं जाती, फिर भी जो इसकी नॉइज़ है काफ़ी कम होने वाली है।
तो गाइज़ यहाँ पे हम अपनी वीडियो को करते हैं एंड आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब एंड लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, कमेंट करना भी ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Bye bye, take care, love you all, Jai Hind, Jai Bharat.